जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर महाकवि चंद्र बाई चंद्रबरदाई जी से संबंधित। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। महाकवि चंद्रबरदाई जी से संबंधित यहाँ पर क्वेश्चन है। वीडियो को लाइक कर लें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वह आपके यहाँ तक सबसे पहले पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो यहाँ पर चंद्रबरदाई जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है सबसे पहले कि चंद्रबरदाई का जन्म कहाँ हुआ। तो ये आपको यहाँ पर बताना है कि जो चंद्रबरदाई जी थे इनका जन्म जो हुआ था वह कहाँ पर हुआ था। तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा लाहौर में, विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। चंद्रबरदाई का जन्म कब हुआ था, अभी पूछा है कहाँ हुआ था तो लाहौर में कब हुआ था, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है ग्यारह सौ अड़सठ ईस्वी में, ग्यारह सौ अड़सठ ईस्वी में लाहौर में। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है यहाँ पर, चंद्रबरदाई किस सम्राट के दरबारी कवि थे। तो जो चंद्रबरदाई जी जो थे ये किस सम्राट के दरबारी कवि थे ये यहाँ पर बताना है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर तीन और राइट आंसर है पृथ्वीराज चौहान की। अगला क्वेश्चन है किस रासो रचनाकार का रचनाकार का मूल नाम बलिदय था। तो किस रासो रचनाकार हैं और उनका नाम क्या था, मूल नाम था बलिदय और वह कौन है तो चंदबरदाई। तो ये आपको याद रखना है कि चंदबरदाई जी जो थे इनका मूल नाम था बलिदय। अगला क्वेश्चन क्या है, तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पाँच पूछा है कि चंदबरदाई का रासो काव्य है, परमाल रासो, खुमाण रासो, या फिर अगला विकल्प यहाँ पर दिया पृथ्वीराज रासो, या फिर यहाँ पर हम्मीर रासो। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है चंदबरदाई जी का जो रासो काव्य है वह माना जाता है पृथ्वीराज रासो। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाता है पृथ्वीराज रासो का अंगीरस क्या है, इसमें अंगीरस बताना है। तो क्वेश्चन नंबर छह का राइट आंसर है कि पृथ्वीराज रासो का अंगीरस पूछा है तो आपका सही आंसर है इसमें वीर रस है। तो विकल्प नंबर एक आपका बहुत बढ़िया बिल्कुल सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक। अगला क्वेश्चन है कि किसके अनुसार किसके अनुसार पृथ्वीराज रासो की शुरुआत जो है सुख सुखी संवाद के रूप में हुई है। तो किसके अनुसार पृथ्वीराज रासो की शुरुआत सुख सुखी संवाद में संवाद के रूप में हुई है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प number B right answer Hazari Prasad Dwivedi. Hazari Prasad Dwivedi आपका राइट आंसर है। किस आलोचक ने चंदबरदाई को हिंदी का प्रथम कवि कहा? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो वह आलोचक हैं रामचंद्र शुक्ल, जिन्होंने चंदबरदाई को हिंदी का प्रथम कवि कहा है। क्वेश्चन नंबर नौ पूछा गया है किस आलोचक किस आलोचक ने पृथ्वीराज रासो को हिंदी का प्रथम कवि माना है? तो ये तो हो गया आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल, यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो क्वेश्चन नंबर दस आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि पृथ्वीराज रासो में सर्ग किस नाम से हैं? सर्ग हैं वचन नाम से, समियों या प्रकाश या संवाद। तो पृथ्वीराज में, पृथ्वीराज रासो में सर्ग किस नाम से हैं? तो समियों, समियों आपका समय यानी कि जो है राइट आंसर होगा। पृथ्वीराज रासो में कितने सर्ग हैं? ये क्वेश्चन भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। पृथ्वीराज रासो में कितने सर्ग हैं? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर ग्यारह का विकल्प नंबर डी, यानी कि इसमें उनहत्तर सर्ग हैं। विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वीराज रासो में कितने प्रकार के छंदों का प्रयोग हुआ है? पृथ्वीराज रासो में कितने प्रकार के छंदों का प्रयोग हुआ है? छियासठ, सड़सठ, अड़सठ, उनहत्तर। तो आपका सही आंसर है अड़सठ। अड़सठ आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या पूछा है, किस आलोचक ने पृथ्वीराज रासो को घटना काव्य कहकर पुकारा है? पृथ्वीराज रासो को घटना कहकर पुकारा है, घटना काव्य कहकर पुकारा है, किस आलोचक ने पुकारा है? तो डॉक्टर नगेंद्र। डॉक्टर नगेंद्र आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर है चौदह, किस आलोचक ने पृथ्वीराज रासो को विशाल काय कोश कहकर पुकारा है? किस आलोचक ने पृथ्वीराज रासो को विशाल काय कोश कहकर पुकारा है? तो चौदह का राइट आंसर है बी श्याम सुंदर दास। श्याम सुंदर दास आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि किस आलोचक ने पृथ्वीराज रासो स्वाभाविक विकासशील महाकाव्य कहा है? पृथ्वीराज रासो को स्वाभाविक विकासशील महाकाव्य कहा है, तो किसने कहा है? तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह है और आपका यहाँ पर सही आंसर है। यहाँ पर देखिए चार विकल्प हैं, दो विकल्प यहाँ पर दिए गए हैं, क्या दिए गए हैं? तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा वह है बाबू गुलाब राय। बाबू गुलाब राय आपका यहाँ पर सही आंसर है। जो बाबू गुलाब राय हैं इन्होंने जो ये आलोचक हैं और पृथ्वीराज रासो को इन्होंने स्वाभाविक विकासशील महाकाव्य कहा है। अगला क्वेश्चन है, चंदबरदाई की मृत्यु कब हुई? अब आपके लिए यहाँ पर इनकी मृत्यु बताना है कि चंदबरदाई जी जो थे इनकी मृत्यु कब हुई? तो ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। बिल्कुल सही राइट आंसर बताया विकल्प नंबर डी जिन्होंने बताया है। और पृथ्वीराज रासो को किसने पूरा किया है? नरपति नाल ने, चंदबरदाई के पुत्र जल्हड़ ने, या फिर किसी अज्ञात कवि ने, पृथ्वीराज चौहान की एक सेनापति ने? तो चंद पृथ्वीराज रासो को जो पूरा किया है वह क्या है? पृथ्वी सॉरी चंदबरदाई जी के जो पुत्र थे जलहड़, इन्होंने इसको पूरा किया है। बिल्कुल सही, विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर अठारह महत्वपूर्ण क्वेश्चन, ये पंक्ति पूछी जाती है कि पुस्तक जल्लड़ हत्य दे चली गज्जन नपकाज, किसकी पंक्ति है ये? ये पंक्ति कई बार एग्जाम में पूछी गई है और बहुत ही महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है चंदबरदाई जी से संबंधित, और आपका राइट आंसर है चंदबरदाई, यहाँ पर सही आंसर होगा। पृथ्वीराज रासो के कितने संस्करण हैं ये आपको बताना है, दो, तीन, चार, पाँच।
पृथ्वीराज रासो की कितने संस्करण हैं? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है उन्नीस का सी राइट आंसर है, यानी कि इसके चार संस्करण हैं। कितने संस्करण हैं? चार, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है? पृथ्वीराज रासो के प्रथम संस्करण में कितने छंद हैं? तो पृथ्वीराज रासो के प्रथम संस्करण में तेरह सौ, पैंतीस सौ, सात हजार, सोलह हजार तीन सौ छः। तो आपका सही आंसर है सोलह हजार तीन सौ छः इसमें जो है छंद है पृथ्वीराज रासो के प्रथम संस्करण में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस कि नागरी प्रचारणी सभा ने पृथ्वीराज रासो को कौन सा संस्करण प्रकाशित किया है? पृथ्वीराज रासो का कौन सा संस्करण प्रकाशित किया है नागरी प्रचारणी सभा ने? तृतीय, प्रथम, चतुर्थ या द्वितीय? तो राइट आंसर है प्रथम। प्रथम संस्करण है नागरी प्रचारणी सभा है, इसने पृथ्वीराज रासो का प्रथम संस्करण प्रकाशित किया है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है? यहाँ पर पूछा है सबसे पहले किसने पृथ्वीराज की प्रमाणिकता पर संदेह किया है? सबसे पहले जो है किसने पृथ्वीराज की प्रमाणिकता पर संदेह किया है? तो आपका राइट आंसर है डॉक्टर बुलर। डॉक्टर बुलर ये आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर बी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, किस विद्वान ने जयानक के पृथ्वीराज विजय के आधार पर पृथ्वीराज रासो को जाली ग्रंथ कहा है? तो जाली ग्रंथ कहा है पृथ्वीराज रासो को किसने कहा है? तो आपका राइट आंसर होगा डॉक्टर बुलर, यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। यहाँ पर क्या पूछा है, मनुहु कला शशिभान कला सोलह सौ ये पंक्ति जो है किसकी है? तो ये पंक्ति चंदबरदाई, सारंगधर, दलपत दलपति विजय या फिर नल्ल सह। तो ये पंक्ति मानी जाती है चंदबरदाई जी की। किसकी? चंदबरदाई आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर अपना क्वेश्चन नंबर पच्चीस जो पूछा गया है बहुत ही महत्वपूर्ण है कि पृथ्वीराज रासो के चतुर्थ संस्करण में कितने छंद हैं, ये छंद बताना है, तो बताइए। यहाँ पर आपका सही आंसर क्या होगा? पच्चीसवा क्वेश्चन है और बी राइट आंसर है, चतुर्थ आपका यहाँ पर सही आंसर है, यहाँ पर चतुर्थ राइट आंसर होगा बिल्कुल। अगला क्वेश्चन क्या है, पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक ग्रंथ मानने वाले विद्वान हैं, बताइए। पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक ग्रंथ मानने वाले जो विद्वान हैं जेम्स टॉड आपका यहाँ पर सही आंसर है, जेम्स टॉड यहाँ पर राइट आंसर है। यहाँ पर पृथ्वीराज रासो के चतुर्थ संस्करण में कितने छंद हैं, छंद पूछा है यहाँ पर, तो यहाँ पर छंद दिए नहीं हैं, मतलब संख्या नहीं बताई गई है, ये में इसमें जो है तृतीय, चतुर्थ, प्रथम, द्वितीय इस प्रकार लिख दिए हैं, तो ये यहाँ पर छंद की संख्या दी जानी थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक ग्रंथ मानने वाले नहीं है। देखिए नहीं है, नहीं पूछा, अभी पूछा था आपसे पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक ग्रंथ मानने वाले विद्वान हैं, तो वह जेम्स टॉड थे। अब अप्रमाणिक ग्रंथ मानने वाले नहीं हैं, तो आपका सही आंसर होगा श्याम सुंदर दास, ये नहीं मानते हैं। अगला क्वेश्चन, पृथ्वीराज रासो अर्ध प्रमाणिक ग्रंथ मानने वाले कौन हैं? तो पृथ्वीराज रासो को अर्ध प्रमाणिक ग्रंथ मानने वाले जो विद्वान हैं वह कौन से वह विद्वान हैं? तो यहाँ पर चार विकल्प भी दिए गए हैं और आपका सही आंसर है हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि उस विकल्प उस विकल्प को चुनिए जिनमें उल्लिखित सभी आलोचक पृथ्वीराज रासो प्रमाणिक ग्रंथ मानते हैं। तो पृथ्वीराज रासो को जो है प्रमाणिक ग्रंथ मानते हैं, वह विकल्प चुनना है, वह आलोचक कौन कौन है जो पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक ग्रंथ मानते हैं। तो आपका राइट आंसर मिश्र बंधु, मोतीलाल मेनारिया और चंद चंद्रबली पांडे, ये जो है आपका राइट आंसर होगा। ये जो है इसको प्रमाणिक ग्रंथ मानते हैं पृथ्वीराज रासो को। बारह मासा का आरंभ किस ऋतु से होता है? ग्रीष्म ऋतु से, बसंत ऋतु से, वर्षा ऋतु से या शीत ऋतु से? तो आपका सही आंसर वर्षा ऋतु से। बारह मासा का जो प्रारंभ हो, आरंभ होता है वह किस ऋतु से होता है? तो वह होता है वर्षा ऋतु से, बिल्कुल सही। तो इस प्रकार अपन ने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन चंदबरदाई जी से संबंधित यहाँ पर अपन ने महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर कवर किए हैं। अब अगले वीडियो में अपन देखेंगे जगनिक, जो जगनिक जी हैं इनसे संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और वीडियो को लाइक कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जितने भी कवि हैं, लेखक हैं, उनसे संबंधित जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वह हम आपके लिए यहाँ पर जो है लगभग यहाँ पर दो सौ, दो सौ कवि से संबंधित हम आपके लिए जो अलग-अलग जो कवि हैं, लेखक हैं, उनसे संबंधित आपको यहाँ पर वीडियो में क्वेश्चन लेकर आएंगे। और इसी तरह आप लोग सभी लोग जो है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।